Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम सिंपल ब्लाउज़ की स्टिचिंग करेंगे। तो इसकी कटिंग का वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर लिया है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमने ये फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले ये जो डार्ट्स है ये हमें स्टिच करने हैं। तो इस तरह से इसको पकड़ना है और हमें यहाँ पे तिरछी सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से हम सारे डार्ट्स लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने ये सारे डार्ट्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम योक पट्टी स्टिच करेंगे। तो ये योक पट्टी के दो दो पीस है दोनों साइड के। तो यहाँ पर योक पट्टी की जो सीधी साइड है दोनों की, वो हमें अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद यहाँ पे नीचे सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है दोनों साइड में। उसके बाद हम इसको सीधी साइड में टर्न करेंगे। और इसी तरह से हम दूसरे साइड को भी सीधी साइड में टर्न कर लेंगे। तो अभी हमें इसको स्टिच करना है। तो यहाँ पे जो कर्व शेप है यहीं से हमें स्टिचिंग शुरू करनी है, क्योंकि साइड में हमारा एक्स्ट्रा हो जाता है, उसको हमें कट करना है। अगर हम यहाँ से स्टिच करेंगे तो योक पट्टी का शेप बिगड़ जाएगा, इसीलिए हमें जो कर्व शेप है यहीं से इसको स्टिच करना है। तो इस तरह से हमें इसे इसके ऊपर रखना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। और सेम इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हमें योक पट्टी को इसके ऊपर रखना है और स्टिच करना है। तो ये हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम इसको प्रेस कर लेंगे। अभी ये जो एक्स्ट्रा है इसको हम कट कर लेंगे। अभी सेम इसी तरह से हम दूसरे पार्ट में भी योक पट्टी स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने दोनों पार्ट्स में योक पट्टी को स्टिच कर लिया है। अभी हम हुक पट्टी बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है, इसकी विड्थ है थ्री इंच। तो स्ट्रिप को हम लेफ़्ट साइड में रखेंगे। तो इस तरह से इसको रखना है और नीचे से हमें वन इंच स्ट्रिप एक्स्ट्रा रखनी है। तो एक्स्ट्रा रखनी है और एक्स्ट्रा जो स्ट्रिप रहेगी उसको कट कर लेना है।
और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। अभी राइट साइड के लिए ये हमने स्ट्रिप ली है, इसकी विड्थ है टू इंच। इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पर भी नीचे से वन इंच की स्ट्रिप एक्स्ट्रा रखेंगे और यहाँ पर भी हम किनारे से सिलाई लगाएंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स में स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी ये जो टू इंच वाली स्ट्रिप है इसको हम सीधी साइड में टर्न करेंगे और यहाँ पर प्रेस कर लेंगे नेल से। और अभी देखिए जो नीचे हमने वन इंच एक्स्ट्रा स्ट्रिप रखी है इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए हमें इसको यहाँ पर डबल फोल्ड कर देना है पूरी स्ट्रिप को। और ये स्ट्रिप हमें पूरी ही अंदर की तरफ डबल फोल्ड करनी है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। और अभी जो थ्री इंच वाली स्ट्रिप है इसको हम सीधी साइड में टर्न करेंगे और यहाँ पर नेल से प्रेस कर लेंगे। और नीचे जो एक्स्ट्रा स्ट्रिप है इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। उसके बाद ये स्ट्रिप हम सबसे पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे। उसके बाद जो हमने सिलाई लगाई है इसी के ऊपर इसे रखना है और यहाँ पर सिलाई लगानी है। ये स्ट्रिप हमें वन इंच बाहर की तरफ रखनी है। तो इस तरह से दोनों स्ट्रिप्स को हमने फोल्ड कर दिया है। अभी जो वन इंच वाली स्ट्रिप है इसके ऊपर हम दूसरे वाले पार्ट को ओवरलैप कर लेंगे। तो ये हमारी हुक पट्टी बन गई है। तो इस तरह से ये हमारा फ्रंट का पार्ट रेडी हो गया है। अभी हम बैक का पार्ट रेडी करेंगे। तो बैक पार्ट में सबसे पहले हम ये डार्ट स्टिच करेंगे। तो इस तरह से इसको फोल्ड करना है और तिरछी सिलाई लगा देनी है। तो हमने दोनों डार्ट्स को स्टिच कर लिया है। अब इसको सीधी साइड में टर्न करेंगे और यहाँ पर नीचे की तरफ हम एक स्ट्रिप अटैच करेंगे। तो ये हमने स्ट्रिप ली है, इसकी विड्थ है वन पॉइंट फाइव इंच। तो इस स्ट्रिप को हम एक साइड से सबसे पहले थोड़ा सा फोल्ड करके लेंगे। तो हमने इसको फोल्ड कर लिया है। अब इस स्ट्रिप को हमें इसके ऊपर उल्टा ही रखना है।
और यहाँ पर हमें किनारे से सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर इसको प्रेस करना है और अंदर की तरफ स्ट्रिप को फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर हम पहले कच्ची सिलाई लगा लेंगे और बाद में यहाँ पर हम हैंड स्टिच कर लेंगे, तो फिनिशिंग अच्छी आएगी बैक पार्ट में। अभी फ्रंट का पार्ट हमें इसके ऊपर उल्टा रखना है और शोल्डर्स को अटैच कर लेना है। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम इसको सीधी साइड में टर्न करेंगे और अभी स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स का जो फ्रंट का पार्ट है वो हमें ब्लाउज़ के फ्रंट पार्ट से अटैच करना है, इस बात का ध्यान देना है। और उसके बाद हमें शोल्डर को स्लीव्स के सेंटर से मिला लेना है और स्लीव्स को हम शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और इसे स्टिच करना है। तो सिलाई हम शोल्डर से स्टिच करेंगे और दोनों साइड में इसको स्टिच कर लेंगे। तो ये हमारा स्लीव्स परफेक्ट अटैच हो जाएगा और स्लीव्स के बॉटम को हमें डबल फोल्ड करना है और इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी हम स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है और बॉटम को भी फोल्ड कर दिया है। बाद में यहाँ पर हम हैंड स्टिच करके सिलाई को निकाल देंगे। अभी हम साइड से फिटिंग कर लेंगे। तो इसको हमें उल्टा करना है और उल्टा करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पर हुक पट्टी में पिन लगा लेंगे तो फिटिंग बराबर होगी। और यहाँ पर सबसे पहले हम स्लीव्स बॉटम लेंगे। तो स्लीव्स बॉटम में ले रही हूँ फाइव इंच। उसके बाद यहाँ पे हमें मेजरमेंट नहीं डालना है। सबसे पहले सबसे पहले हम नीचे कमर की तरफ मेजरमेंट डालेंगे। तो कमर है हमारी ट्वेंटी एट इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है सेवन इंच, प्लस उसमें हाफ इंच की हमें लूजिंग ले लेनी है। तो यहाँ पर हमारी कमर आ जाएगी सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो ये जो हुक पट्टी वाली सिलाई दिख रही है यहीं से हम सेवन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ पे भी देखेंगे तो देखिए टू इंच है यहाँ पर, तो हमने टू इंच का ही मार्जिन छोड़ा था, तो ये बराबर है एकदम। या फिर आप यहाँ पे डायरेक्ट टू इंच भी ले सकते हैं, जितना आप मार्जिन छोड़ते हैं उतना आपको लेना है। यहाँ पे भी हम टू इंच ले लेंगे और इसको स्ट्रेट लाइन से जोड़ेंगे। इस तरह से सीधा ही रखना है और इसको जोड़ देना है।
सेम इसी तरह से हम दूसरे वाले साइड में भी मार्किंग कर लेंगे और अभी हम इसको स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों साइड से फिटिंग कर ली है। अभी हम इसको सीधी साइड में टर्न करेंगे। उसके बाद ये जो पिंस है ये हम हटाएंगे और अभी हम नेक रेडी करेंगे। तो नेक बनाने के लिए ये हमने तिरछी पट्टी ली है, क्रॉस स्ट्रिप, और इसकी विड्थ हमने ली है टू इंच की। तो सबसे पहले स्ट्रिप की एक साइड हम फोल्ड कर लेंगे। तो हमने स्ट्रिप की एक साइड को फोल्ड कर लिया है। अभी हम इसको अटैच करेंगे। तो एक साइड से हमें इसको अटैच करना है। तो यहाँ पर भी हाफ इंच स्ट्रिप सबसे पहले बाहर की तरफ रखेंगे, उसके बाद पूरे राउंड में स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने स्ट्रिप को पूरे नेकलाइन में स्टिच कर लिया है। अभी स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर हमें टॉप स्टिच लगाना है और बाद में यहाँ पर हम हैंड स्टिच करेंगे तो नेकलाइन में फिनिशिंग अच्छी आएगी। और ये जो हुक पट्टी है यहाँ पर हमें हुक लगा लेने हैं। तो इस तरह से हमारा ब्लाउज़ रेडी हो गया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.